नमस्कार दोस्तों, Exam Sarathi यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम REET Mains exam 2023 English subject के लिए कंप्लीट exam analysis और कट ऑफ का अनुमान लगाने वाले हैं। वीडियो में बने रहिए। वीडियो के आखिर में हम बताएंगे कि क्या expected cut off इस बार english सब्जेक्ट की रह सकती है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि आज का जो english का पेपर हुआ है उसमें अटेंडेंस कितनी रही है। तो आप देख सकते हैं ऑफिशियल ये डेटा है, पचपन हज़ार टोटल जो रजिस्टर्ड अभ्यर्थी थे उनमें से तिरपन हज़ार दो सौ इकहत्तर कैंडिडेट्स ने एग्ज़ाम दिया है। मात्र सत्रह सौ उनसठ अभ्यर्थी परीक्षा में अनुपस्थित रहे हैं, यानी कि जो उपस्थिति रही है वो 96.80% सर्वाधिक रही है अभी तक की सभी शिफ्ट्स में। तो इस अकॉर्डिंग देखा जाए तो कंपटीशन अच्छा खासा है, क्योंकि 96.80% अटेंडेंस अपने आप में एक कंपटीशन को बढ़ाने वाली चीज़ है। अब बात करते हैं दोस्तों कि नंबर ऑफ वैकेंसीज़ कितनी है। तो जैसा कि आपको मालूम ही है कि टोटल वैकेंसीज है वो सत्तासी सौ पिचासी यानी लगभग अट्ठासी सौ के बराबर है, जिसमें कि जो T S non T S P T S P की बात करें, टीएसपी के लगभग बारह सौ छियानवे पद हैं, जो कि तेरह सौ के आसपास आप मान सकते हैं। और जो नॉन टीएसपी की है वो लगभग सेवेंटी फोर एटी फाइव मतलब इसी आंकड़े के आसपास है, लगभग साढ़े सात हज़ार के आसपास वैकेंसीज आपकी है इस बार। तो वैकेंसीज भी खूब है और एक पद के लिए लगभग आपका जो है छः से सात कैंडिडेट्स का आप कह सकते हैं कंपटीशन है, क्योंकि जब आप पचपन हज़ार को डिवाइड करते हो पचहत्तर सौ से, तो लगभग आप मान के चल सकते हैं कि छः से सात कैंडिडेट एक सीट के लिए फाइट कर रहे हैं। तो इस स्थिति में कट ऑफ क्या जा सकती है, पेपर का जो स्तर रहा है वो कैसा रहा है, तो जिन्होंने पेपर दिया है उनको तो मालूम ही है कि आज का जो english का पेपर रहा है वो न तो बहुत ज़्यादा इजी लेवल का था, ना ही बहुत ज़्यादा वो टफ कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा टफ था। आपका जो पेपर है वो मॉडरेट लेवल का था। कुछ कैंडिडेट्स को ये पेपर टफ लग सकता है जिन्होंने बहुत ज़्यादा अच्छी तैयारी नहीं की है, बाकी जो काफ़ी समय से reet की तैयारी कर रहे हैं उनको ये पेपर इतना ज़्यादा टफ नहीं लगा होगा, मॉडरेट लेवल का ये पेपर रहा है। ये तो हो गई पेपर के स्तर की बात। अब बात करते हैं कि cut off कितनी जा सकती है। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे केवल नॉन टीएसपी के लिए, यानी जो पचहत्तर सौ पद हैं इन्हीं के लिए हम बात करने वाले हैं। टीएसपी एरिया की कट ऑफ के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस नहीं करेंगे। अब कैटेगरीज वाइज बात करें तो जनरल की, ईडब्ल्यूएस की, ओबीसी की, एमबीसी की, एससी और एसटी, इनमें भी हम केवल मेल कैंडिडेट्स की कट ऑफ की बात करेंगे। फीमेल की जो कट ऑफ है वो पाँच से दस मार्क्स कम रहेगी मेल कैंडिडेट से हर कैटेगरी में, केवल एसटी को छोड़ के। एसटी में नंबर ऑफ फीमेल कैंडिडेट्स कितनी अपीयर हुई हैं उस पर डिपेंड करता है कितने फॉर्म भरे गए हैं। तो एसटी में ये डिफरेंस मेल फीमेल का ज़्यादा रह सकता है एससी और एसटी में, लेकिन बाकी जितनी भी कैटेगरीज हैं उनमें पाँच से दस मार्क्स का ज़्यादा से ज़्यादा डिफरेंस रह सकता है मेल और फीमेल की कट ऑफ में। अब बात करते हैं दोस्तों पेपर के स्तर को देखते हुए, आपने खुद का भी एक मूल्यांकन किया है, बहुत सारे कैंडिडेट से हमने फीडबैक लिया है फ़ोन पे, उन्होंने बताया कि उनको पेपर का स्तर कैसा लगा। पेपर का हमने खुद एनालिसिस किया है कि पेपर का स्तर किस तरीके से, जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं, जीके के जो क्वेश्चंस आए हैं, आपके english के जो क्वेश्चंस आए हैं, उन सब का अगर कंप्लीट एक निचोड़ निकाला जाए तो पेपर मॉडरेट लेवल का रहता है। और चूँकि नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स अन्य जो सब्जेक्ट्स हैं उनकी तुलना में कम है और नंबर ऑफ़ वैकेंसी ज़्यादा है, यानी लगभग छः से सात कैंडिडेट हर एक पोस्ट के लिए है, यानी कि छः सात में से पाँच कैंडिडेट्स बाहर होंगे, एक कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पर जो कट ऑफ जनरल की इस बार जा सकती है इतनी ज़्यादा नहीं जाएगी दोस्तों। जनरल की कट ऑफ मेल कैंडिडेट की आप ये मान के चल सकते हैं कि 210 से लेकर के 220, 210 से 220 इस रेंज में जनरल कट ऑफ रहने वाली है जनरल मेल कैंडिडेट की, 210 से लेकर के 220 के बीच में। तो वहीं बात करते हैं अगर ओबीसी की, तो ओबीसी की कट ऑफ आपकी 200 से लेकर के 210 के बीच में रहने वाली है। वहीं ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ है वो आपकी 190 से लेकर के 200 के बीच में रहने वाली है। वहीं बात करते हैं एमबीसी कैटेगरी की, तो एमबीसी की कट ऑफ आपकी रह सकती है 180 से लेकर के 190 के बीच। एससी की कट ऑफ 170 से लेकर के 180 के बीच, और जो एसटी की कट ऑफ है वो 160 से लेकर के 170 के बीच रह सकती है। तो दोस्तों english की कट ऑफ यही रहेगी, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी। कुछ दो चार मार्क्स का ऊपर नीचे हो सकता है कि कट ऑफ चली जाए, लेकिन इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगी। कट ऑफ इसी रेंज में रह, रहेगी दोस्तों, और जहाँ तक संभावना है कि इससे भी थोड़ी कम रहे तो कोई आश्चर्य की बात नहीं है, क्योंकि वैकेंसीज देखें तो ठीक ठाक वैकेंसीज है, पचपन हज़ार कैंडिडेट्स ही अपीयर हुए हैं और साढ़े आठ हज़ार पोस्ट है। पिचहत्तर सौ अगर नॉन टीएसपी की है तो भी पिचहत्तर सौ पोस्ट के लिए आप मान के चल सकते हैं कि लगभग आपके चालीस हज़ार, चालीस से पैंतालीस हज़ार के बीच जो कैंडिडेट्स हैं, पैंतालीस हज़ार के आसपास जो कैंडिडेट्स हैं वो नॉन टीएसपी के लिए अपीयर हुए हैं। तो उस अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो चालीस से पैंतालीस हज़ार में अगर पिचहत्तर सौ पोस्ट की बात की जाए तो ये कंपटीशन का स्तर और भी कम हो जाता है अन्य सब्जेक्ट्स की तुलना में। तो कट ऑफ आपकी 210 से 220 जनरल के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए 190 से 200, ओबीसी के लिए 200 से 210, एमबीसी के लिए 180 से 190, एससी के लिए 170 से 180 और एसटी के लिए 160 से 170। दोस्तों इसका जो आप कह सकते हैं जो निम्नतम स्तर है इसको आप मान के चले, अगर इससे आपके थोड़े बहुत मार्क्स कम हैं तो आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। इस कैटेगरी में आप नीचे के स्तर में अगर माइनस फाइव भी कर लेते हैं तो भी आप कट ऑफ क्वालिफाई कर सकते हैं। आप सेफ हैं, अपने आप को सेफ मानकर ही चलें। ये हाईएस्ट कट ऑफ है जो जा सकती है। माइनस पाँच करने का मतलब है जनरल की कट ऑफ लगभग 205 भी अगर जाए, 200 से 205 के आसपास जाए तो भी कोई आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ 190 से थोड़ी बहुत कम जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं है। ओबीसी की 200 के आसपास, एमबीसी की 180 के आसपास, इससे भी कम रह सकती है। एससी की कट ऑफ 170 से थोड़ी कम रह सकती है और एसटी की कट ऑफ 160 से भी कम रह सकती है। तो आपको बिल्कुल भी वो चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और reet से रिलेटेड आने वाली अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।